नाइट में वर्कआउट करने के बाद क्रिएटिन ले या नहीं, क्योंकि रात को हम ज़्यादा पानी नहीं पी पाते, इसीलिए ऐसा कर सकते हैं क्या? ऐसा कपिल द्वारा क्वेश्चन पूछा गया है। देखो, आपके माइंड में ये डाउट है कि क्रिएटिन लेते हैं तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना होगा, ऐसा है, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं पीना है कि आपको प्रॉब्लम होने लगे। ओके, एक लिमिट में पानी पीना है। उसके लिए मैं आपको एक प्लेलिस्ट दे दूंगा। और जो आपके माइंड में ये है ना कि हमें रात में क्रिएटिन नहीं लेना चाहिए क्योंकि ज्यादा हम पानी नहीं पी पाते हैं, देखो जो आप पानी पियोगे ना वो ओवरऑल डे का काउंट होगा, सर्टेन उसी टाइम का अकेला काउंट नहीं होगा। जैसे कि आपने बोला ना कि रात को पीना है, नहीं, आपके ओवरऑल डे का काउंट होगा। जैसे कि आप फाइव टू सिक्स लीटर पी रहे हो, मान के चलो आपने सुबह पी लिया तीन से चार घंटे में एक लीटर, देन कुछ दो तीन घंटे के अंदर एक और लीटर पी लिया आपने, कुछ इस टाइप से टुकड़ों में काउंट होगा। और हाँ, आपको पता नहीं है कि किस तरीके से काउंट करना है पानी को, जैसे कि आपके माइंड में ये कंफ्यूजन नहीं होगी कि भैया हम ग्लास पी लेते हैं, क्या ध्यान में होगा, कितने क्या मिलीलीटर का है, कुछ नहीं पता हमें। तो इसके लिए काम कर सकते हो आप, एक बॉटल रखिए आप अपने पास कुछ इस टाइप की 1.8 लीटर या 2 लीटर, ओके, उससे आपको काउंट करने में आसानी होगी कि हमने एक दिन में इतना पानी पी लिया जितनी हमें जरूरत थी। सो इस तरीके से आप क्रिएटिन को यूज कर सकते हो और अपनी पानी की जो प्रॉब्लम थी उसको भी दूर कर सकते हो। और हाँ, ध्यान रखना, जो मैंने आपको ये बॉटल बताई इसको थोड़ा थोड़ा धोने का ध्यान रखना, कम से कम दिन में एक बार। और वो ऐसा इसीलिए क्योंकि लोग बाग ये सोचते हैं कि भैया हमारे बैक्टीरिया है, हमें ही लग जाएंगे तो क्या हो जाएगा, हम बीमार तो होंगे नहीं। तो इसी की वजह से उस बॉटल को वो यूज करते हैं और तीन तीन चार चार बल्कि एक एक हफ्ते में धोते हैं, जब तक कि उसमें एक बदबू नहीं आने लगे तरीके से, जिसकी वजह से उनको पता है क्या होता है फ्यूचर में चल के, टाइफाइड हो गया। फिर वो सोचते हैं कि भैया हम इतना क्लीन खा रहे हैं, अब इससे ज्यादा क्या क्लीन खाएं कि इसके बावजूद भी हमें इतनी ज्यादा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है। ओके, थोड़ा सा देख के चलिए, कहीं ना कहीं आप गलती करते ही हो। और यही अकेली प्रॉब्लम नहीं है, टाइफाइड से रिलेटेड और भी ज्यादा डाइजेशन इश्यू हो सकते हैं। तो यहाँ पर ये जो मैंने आपको डिटेल में बात समझाई, थोड़ा इसको सीरियस लेना। सीरियस क्या मतलब, एक नॉर्मल लाइफ में इंप्लीमेंट करो और चलते रहो। तो ये जो आपकी फिटनेस की जर्नी है ना, मसल गेन करने की, वो बहुत ज़्यादा आसान बन जाएगी। ध्यान रखना, ये जो मैं छोटी छोटी चीज़ें बताता हूँ ना, ये बहुत ज़्यादा काम आने वाली है। इन्हीं छोटी छोटी चीज़ों की वजह से आपके गोल को बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा अचीव करना। आई होप ये जो मैंने आपको टॉपिक डिटेल में बताया अच्छे से समझ में आया होगा, और आपने जो मेरी इतनी देर तक बात सुनी उसके लिए थैंक यू.